Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. आज की वीडियो काफ़ी स्पेशल होने वाली है। इस वीडियो में हम आपके साथ एक बहुत ही simple yet powerful strategy share करने वाले हैं, जिसकी एक्यूरेसी ऑलमोस्ट 85% के आसपास है। बहुत ही गजब की स्ट्रैटेजी है एंड आज जो हम आपको समझाने वाले हैं, अगर आप वो समझ गए और सीख गए तो इसके बाद आपको किसी भी स्ट्रैटेजी की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। ये मोर देन इनफ है। डेली बेसिस पे आप इसके थ्रू ट्रेड्स बना सकते हैं मार्केट में। इस वीडियो में इन डेप्थ सारी चीज़ों की बात करेंगे कि एंट्री कैसे मिलती है स्ट्रैटेजी में, कैसे आपको स्टॉप लॉस मेंटेन करना होता है, यहाँ पे आपको स्ट्रैटेजी को इग्नोर करना है क्योंकि हर जगह ट्रेड नहीं लेना है, वो भी आपको पता लगेगा। इसके अलावा मल्टीपल टाइम फ्रेम में ये कैसे यूज़ होती है एंड रिस्क रिवॉर्ड क्या है स्ट्रैटेजी का, सारी चीज़ों की बहुत ही डिटेल में बात करने वाले हैं। बहुत ही गजब की स्ट्रैटेजी है, लेकिन शेयर करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर देना। तो चलिए, किस स्ट्रैटेजी की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सुपर ट्रेंड की। बहुत कॉमनली आपने नाम तो सुना होगा, लेकिन जो डिटेल्स आज इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं वो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आप लोगों को वो चीज़ें नहीं पता होंगी कि इस वे में भी इसे यूज़ कर सकते हैं और इस स्ट्रैटेजी को कैसे बेटर बनाया जा सकता है, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। Supertrend strategy मैंने पहले ही कहा था सिंपल है लेकिन बहुत ही पावरफुल है, वो आपको सारी चीज़ें दिखेंगी, तो ध्यान से पूरी वीडियो को ज़रूर देखें, कोई भी पार्ट स्किप ना करें, अदरवाइज आप कुछ इंपॉर्टेंट मिस कर सकते हैं। अब सबसे पहली बात, सुपर ट्रेंड एक इंडिकेटर है। क्या करता है ये? जैसे कि इसके नाम में ये सुपर ट्रेंड, यानी ये मार्केट में आपको ट्रेंड आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है। अब नॉर्मली आपने मार्केट में सुना ही होगा कि आपको ट्रेंड के अगेंस्ट ट्रेड नहीं करना चाहिए, जिस डायरेक्शन में मार्केट का ट्रेंड है उस डायरेक्शन में आपको ट्रेड्स बनाने चाहिए, तो ये वही आपको हेल्प करता है। सबसे पहले ट्रेंड जानना जरूरी है, ये आपको ट्रेंड बताएगा मार्केट में। ये करता क्या है, ये आपके लिए सिग्नल्स जनरेट करता है कि अगर मार्केट अप ट्रेंड में है तो ये आपको बाय साइन देगा और अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में एंटर कर रही है तो ये आपको सेल साइन देगा। एंड ये सबसे अच्छे से कहाँ वर्क करता है, देखो जहां पे लो वॉल्यूम है उन स्टॉक्स में इसका ज़्यादा कोई काम नहीं है, लेकिन जो कॉमनली चीज़ें ट्रेड होती हैं और जहां पे वॉल्यूम अच्छी है उन शेयर्स में, और निफ्टी बैंक निफ्टी जो डेली बेसिस पे ट्रेड होते हैं जिनमें डेली वॉल्यूम बढ़ रही है, आपको पता है, वहाँ ये बहुत गजब से वर्क करता है। तो जब निफ्टी बैंक निफ्टी में इंट्राडे ट्रेड्स करते हैं वहाँ इसे ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, बहुत परफेक्टली वर्क करता है, डेली आपको ट्रेड जनरेट करके देगा। तो ये कुछ बेसिक आउटले है कि सुपर ट्रेंड क्या है, कैसे वर्क करता है। अब इसमें आपकी काफ़ी सारी क्वेरीज हैं, सुपर ट्रेंड काफ़ी लोगों के चार्ट पे अलग-अलग दिखाई देता है, तो वो सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आंसर करने वाला हूँ। ध्यान से बस आपको वीडियो को देखना है। चलिए अब आ जाते हैं चार्ट्स पे कि भाई एक्चुअल में ये वर्क कैसे करता है और हमें ये कहाँ मिलेगा। बहुत सारे लोगों को ये भी डाउट है क्या ये कोई पेड इंडिकेटर है? बिल्कुल नहीं, काफ़ी लोग इसे पेड सेल ज़रूर करते हैं, लेकिन बिल्कुल फ्री इंडिकेटर है, सारे ही ब्रोकर्स में आपको मिल जाएगा। एंड जो आपका डाउट है ना वो भी अभी मैं आंसर करने वाला हूँ कि इसकी सेटिंग क्या रखनी है कि ये परफेक्टली वर्क करे। देखो मैंने सालों से इसे टेस्ट किया है, बहुत गजब से वर्क करता है, मैंने आपको भी बहुत बार दिखाया है कि आपको यूज़ करना चाहिए, लेकिन आज इस वीडियो में और बहुत सारी इनडेप्थ बातें करने वाले हैं। चलिए सबसे पहले ये कहाँ मिलेगा आपको, जैसे यहाँ ज़ेरोधा के चार्ट पे आप जाएंगे तो स्टडीज़ में आपको सुपर ट्रेंड मिल जाएगा। जैसे मैं हटा देता हूँ, सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ स्टडीज़ में जाके आप सुपर ट्रेंड लिखेंगे, आपको मिल जाएगा। सारे ब्रोकर्स में सेम प्रोसेस है कि आपको स्टडीज़ पे जाना है, सुपर ट्रेंड लिखना है और फिर ये आपके चार्ट्स पे मार्क हो जाएगा। सिंपली आपको यहाँ दिख रहा है एक ग्रीन लाइन है, यानी इस टाइम सुपर ट्रेंड ने बाय साइन दिया हुआ है और मार्केट अप ट्रेंड में और बुलिश है। इसी वे में जब मार्केट डाउन ट्रेंड में होती है तो आपको सेल साइन देता है। अब देखो इसकी दो एंट्रीज बनती है। सबसे पहले जब आप ट्रेंड ब्रेकआउट के लिए ट्रेड करेंगे और सेकेंड एंट्री जब आप इससे रिवर्सल ट्रेड बनाएंगे। रिवर्सल का ये मतलब नहीं है कि ट्रेंड के अगेंस्ट, ट्रेंड ऑलरेडी पॉजिटिव है, लेकिन ट्रेंड में आपने देखा है मार्केट स्ट्रेट लाइन में मूव नहीं करती है, मार्केट में ट्रेंड में डिप्स भी आते हैं। ठीक है, अगर आप ट्रेंड में है तो मार्केट डिप्स करके फिर फर्दर रैली करेगी, तो ये इस डिप पे कहां बाय करे वो भी आपको बताएगा। और अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में होगी तो ये टॉप से आप दोबारा कैसे सेल कर सकते हैं, या दोबारा कैसे यहाँ पुट्स में एंट्री कर सकते हैं, उसमें भी हेल्प करता है। तो दोनों ट्रेड्स में हेल्प करेगा। अब बात करते हैं यूज कैसे करना है। पहले जान लेते हैं ब्रेकआउट में कैसे यूज होगा और फिर बात करेंगे कि रिवर्सल के ट्रेड्स कैसे बनेंगे। काफ़ी छोटी छोटी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, तो इसीलिए बार बार कह रहा हूँ ध्यान से वीडियो को ज़रूर देखें, वरना कुछ इंपॉर्टेंट आप मिस कर सकते हैं। देखो सबसे पहले अगर ब्रेकआउट वाली एंट्री की बात करें तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये बैंक निफ्टी का चार्ट है। सिंपली यहाँ पे मार्केट ने ब्रेकआउट दिया है। ब्रेकआउट का क्या मतलब है, पहले यहाँ पे एक रेड लाइन दिख रही है आपको, यानी सेल साइन चल रहा है मार्केट में, डाउन ट्रेंड चल रहा है, लेकिन यहाँ पे एक कैंडल बनती है जो आपको बाय साइन देती है। इस कैंडल ने बाय साइन दिया, लेकिन क्या डायरेक्टली फर्स्ट कैंडल पे ही ट्रेड करना है? नहीं। जब भी ब्रेकआउट वाला ट्रेड बनेगा ना, यानी ट्रेंड चेंज होना है, तो ट्रेंड एक कैंडल से कभी भी चेंज नहीं होगा। ट्रेंड चेंज करने के लिए हमें मार्केट में कंफर्मेशन कैंडल भी चाहिए, ठीक है। तो उसकी कंफर्मेशन कैंडल का आपको वेट करना है। कंफर्मेशन कैंडल कैसे बनती है वो भी समझा देता हूँ।
जो फर्स्ट कैंडल की बॉडी है, यहाँ पे दे, यहाँ पे देखो ये है फर्स्ट कैंडल, इसकी जो बॉडी का हाई है, अगर अपसाइड ब्रेकआउट मिल रहा है, नेक्स्ट कैंडल की जो क्लोजिंग होगी वो इस कैंडल की बॉडी के अपर होनी चाहिए, तब ब्रेकआउट कंफर्म होगा। और सिमिलर वे में डाउन ट्रेंड में क्या होगा, अगर किसी कैंडल से सुपर ट्रेंड ने सेल साइन दिया है तो एक और कंफर्मेशन कैंडल बनेगी, तो वो फर्स्ट कैंडल के लो के बिलो क्लोज होगी। जैसे यहां पे फर्स्ट कैंडल के हायर क्लोज होगी नेक्स्ट कैंडल, नेक्स्ट कैंडल भी हो सकती है, उसके बाद भी कोई कैंडल बन सकती है, बट विद इन फाइव कैंडल्स बन जाए तो वो ज़्यादा बेटर है। उसके ज़्यादा लेट बन रही है आफ्टर हाफ एन आवर तो आप उस ट्रेड को अवॉइड कर सकते हैं। पहला रूल याद रखना है, विद इन फाइव कैंडल्स वो नेक्स्ट कैंडल बन जानी चाहिए, ठीक है, जो कंफर्मेशन कैंडल है। अब ये तो बात हुई एंट्री की, एंट्री मिल गई। अब आपको पता है कि मार्केट का ट्रेंड अपसाइड है और अपसाइड ब्रेकआउट मिला है तो आप कॉल्स में एंट्री कर सकते हैं, ठीक है। मिनिमम हर बार आप टेन परसेंट के टारगेट के लिए तो कॉल्स में ट्रेड बना ही सकते हैं, मिनिमम टेन परसेंट के लिए यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। और इसके अलावा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस तो मैंने आपको बताई है कि बड़े प्रॉफिट्स कैसे कैच होते हैं। तो पहली एंट्री होप आपको क्लियर है कि जब मार्केट किसी भी साइड ब्रेकआउट या डायरेक्शन चेंज करती है तो एक ब्रेकआउट कैंडल चाहिए और सेकंड हमें चाहिए कंफर्मेशन कैंडल। अब इसका एसएल कैसे होगा? इसका एसएल सिंपल होता है, जो फर्स्ट कैंडल का लो है, बॉडी हमेशा हम बात करेंगे। अब यहां पे जो भी डिस्कशन है ना ब्रेकआउट कंफर्मेशन, वो हमेशा बॉडी के बेसिस पे होगी, उसमें हम विक को कंसीडर नहीं करेंगे जो हायर और लोअर विक है। सिंपली आपको देखना है कैंडल की बॉडी को। यहां पे जो फर्स्ट कैंडल की बॉडी का लो है वो आपका एसएल होगा। एसएल भी कैसे होगा, अगर कोई कैंडल इसके बिलो क्लोज हो जाए तो वो आपका एसएल है और आपको एग्जिट हो जाना है। तो होप एसएल भी आपको क्लियर है, ठीक है। फिर से एक बार समझा देता हूं। यहां पे ये ब्रेकआउट कैंडल है, यहां पे क्योंकि इसने साइन चेंज किया है, सेल से बाई साइन किया है, और ये है confirmation candle. Confirmation candle first candle के हाई के अबव क्लोज होनी चाहिए। अब इस कैंडल की हो सकता था विक यहां तक थी, विक से हमें कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ कैंडल की बॉडी से मतलब है, उसके अबव ये क्लोज होनी चाहिए सेकंड कैंडल। और एसएल में भी विक से कोई मतलब नहीं है, एसएल होगा कैंडल की बॉडी, और एसएल कैंडल होगी उसमें भी विक से मतलब नहीं है, उसमें भी कैंडल की बॉडी लेवल के बिलो क्लोज होनी चाहिए, तब आपका एसएल हिट होगा। ये सिंपल तरीका है। पहला जब ब्रेकआउट वाला ट्रेड है, अब मैं ब्रेकडाउन भी आपको दिखा देता हूं। अब ब्रेकडाउन में यहां क्या हुआ, ब्रेकडाउन फेल हो गया। क्यों फेल हो गया? क्योंकि ब्रेकडाउन तो मिला, सेल साइन दे दिया यहां ग्रीन से इसने, लेकिन सेल साइन के बाद कोई कंफर्मेशन कैंडल नहीं बनी, तो यहां पे हमारा ट्रेड भी नहीं बना है।
ठीक है, क्लियर है? ऐसा ही मैं आपको और दिखा देता हूं। इसीलिए कंफर्मेशन कैंडल बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्रेंड चेंज करना है हमें, अगेंस्ट करना है ट्रेंड को, तो उसके लिए एटलीस्ट दो कैंडल्स चाहिए। इससे पहले भी देखो यहां पे इस कैंडल से ब्रेकआउट मिला, साइन ग्रीन हो गया रेड से, लेकिन क्या इसकी कोई कंफर्मेशन बनी है? नहीं बनी, इसीलिए यहां पे भी ट्रेड नहीं बना है। सेटअप को ध्यान से सुनते जाइए और रूल्स याद रखिए। यहां पे ब्रेकडाउन मिला है, नेक्स्ट कैंडल से कंफर्मेशन नहीं मिली है, थर्ड कैंडल से मिली है, लेकिन आप इसे कंफर्मेशन कंसीडर कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि मैंने आपको कहा है कंफर्मेशन कैंडल नेक्स्ट फाइव कैंडल तक बन सकती है, जरूरी नहीं है वेरी नेक्स्ट कैंडल बनेगी, उसके बाद फाइव कैंडल्स तक बन सकती है कंफर्मेशन कैंडल, तो आप ट्रेड ले सकते हैं। और अगर आप यहां पे देखोगे इस ट्रेड में एसएल हिट हुआ है। कहां पे हिट हो गया एसएल? इस कैंडल से। क्यों? क्योंकि ये देखो, ये हमारी फर्स्ट कैंडल का हाई था, सेल साइन दिया तो हाई देखेंगे, बाय साइन देता है तो लो देखेंगे, और इसके अबव ये ग्रीन कैंडल क्लोज हो चुकी है, तो आपका इसी कैंडल में एसएल हिट हो गया और आपको इससे एग्जिट हो जाना है। होप रूल क्लियर है। सारी चीजें मैं प्रैक्टिकली आपको चार्ट्स पे दिखा रहा हूं, कब एंट्री करनी है, कब एंट्री नहीं करनी है, कहां पे एसएल कैसे हिट होता है, कहां पे आपको एग्जिट कर लेना है, वो मैं आपको दिखा रहा हूं। इसके अलावा एक और चीज है कि जब भी आप एंट्री करेंगे, देखो बैंक निफ्टी और निफ्टी दोनों में ही वर्क करता है, मैं निफ्टी में भी आपको दिखा देता हूं एक बार। निफ्टी के चार्ट पे आप यहां देखो, ये मिला ब्रेकआउट, ये हमारी कंफर्मेशन कैंडल फाइव कैंडल से पहले ही बन गई है, फोर्थ कैंडल है ये, ठीक है, फाइव कैंडल तक बने तो हम उसे कंसीडर कर सकते हैं। ब्रेकआउट, कंफर्मेशन और उसके बाद एक अच्छी decent rally, up move, simple trade था, आपको यहाँ एंट्री करनी थी और बहुत अच्छा प्रॉफिट आपको मिला है। इसका एसएल क्या था? इसका एसएल बनता है यहां पे। अब ये रेड कैंडल तो बिलो है, लेकिन हमारी एंट्री तो यहां बनी है ना, इसके बाद क्या कहीं भी एसएल हिट हुआ है? नहीं हुआ है। एंट्री यहां बनी है, यहां पे एंट्री नहीं बनी है, ठीक है। कंफर्मेशन कैंडल बननी चाहिए, उसके बाद ही आपको एंट्री करनी है। और उसके बाद देखो क्या सडन रैली आई है और क्या गजब का मार्केट में टारगेट भी आया है। उसके बाद यहां ब्रेकडाउन में देख सकते हो आप, इस कैंडल ने ब्रेक किया और ये हमारी कंफर्मेशन कैंडल है जो पहली कैंडल के लो के बिलो क्लोज होती है। और यहां पे भी आप देखो ये एक न्यू लेवल बन जाता है, क्लियर कट, इसके अबव कोई भी कैंडल नहीं गई है, डाउन ट्रेंड में है मार्केट और अच्छा डिसेंट फॉल भी हमने मार्केट में उसके बाद देखा है। मिनिमम टेन परसेंट रिटर्न के लिए आप हमेशा ट्रेड बना सकते हैं। बड़े ट्रेड्स और बड़ा ट्रेंड कैच करने के लिए हमेशा क्या कहता हूं आपको, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज करो। उसके ऊपर डेडिकेटेड दो वीडियोस ऑलरेडी बनाई हुई है, नहीं देखी है तो वो देख लो, बड़े प्रॉफिट्स कैच कैसे करते हैं। मिनिमम टेन परसेंट तो हर बार आपको इससे मिल ही जाएगा। अब यहां पे एक इंपॉर्टेंट पार्ट आता है कि जब कंफर्मेशन बन भी रही हो फिर भी किस कंडीशन में एंट्री नहीं करनी है। यहाँ पे देखो कंफर्मेशन बन रही है विद इन फाइव कैंडल्स, लेकिन कई बार ऐसी कंफर्मेशन बनेगी फिर भी आपको विद इन फाइव कैंडल्स वो एंट्री नहीं करनी है। वो कब नहीं करनी है, निफ्टी में याद रखिए, अगर आपका एसएल थर्टी पॉइंट से ज्यादा का हो तो आपको एंट्री अवॉइड करनी है। बैंक निफ्टी में अगर आपका एसएल हंड्रेड पॉइंट से ज्यादा का हो तो वहां पे आपको एंट्री नहीं करनी है। एंड जनरली ऐसे मोमेंटम मार्केट में कंटिन्यू नहीं रहते हैं। तो ये होप आपको एक नई चीज पता लगी होगी। यहाँ पे तो देखो बहुत ही छोटा मूव है, सिर्फ टेन पॉइंट्स का यहाँ पे आपका एसएल होगा तो एंट्री बन सकती है। यहाँ भी बहुत ही छोटी कैंडल्स है तो एंट्री बन सकती है। अब फर्स्ट एंट्री होप आपको क्लियर है। अब आ जाते हैं सेकंड सेटअप पे, जो बहुत ही गजब का है। यहाँ पे तो बड़े एसएल दिख रहे हैं और ये आपको कम ट्रेड्स मिलेंगे। जो सेकंड वाला ट्रेड है ना वो बहुत ज़्यादा मिलेगा और वो बहुत ही गजब से वर्क करता है। सेकंड वाला ट्रेड दिखा देता हूँ अब आपको। ये देखो यहाँ पे आई हमारा सेकंड वाला ट्रेड रिवर्सल का। इसमें क्या करते हैं हम, हमें कोई ब्रेकआउट कंफर्मेशन नहीं चाहिए। मार्केट ने सेल साइन दिया हुआ है, अगर मार्केट जैसे यहाँ रेजिस्टेंस पे आ रही है, रेजिस्टेंस पे आए या सपोर्ट पे आए, रेजिस्टेंस पे आके टेस्ट करे और कैंडल टेस्ट करके उसके बिलो क्लोज हो जाए, ठीक है। अगर सेल साइन है तो आप क्या ट्रेड्स लेंगे, पुट्स के। निफ्टी में सेल साइन है तो पुट्स के ट्रेड लेंगे आप। यहां पे कैंडल, ये वाली ग्रीन कैंडल देखो, सुपर ट्रेंड को टेस्ट कर रही है और उसके बिलो क्लोज हो गई है। यहां पे इसकी क्लोजिंग है, यानी पहली कैंडल ने थोड़ा बहुत आपको साइन दे दिया है कि यहां रेजिस्टेंस फेस कर रही है, तो डायरेक्टली आप यहां पे एंट्री कर सकते हैं। कैंडल का कलर मैटर नहीं करता है। काफी लोगों को ये डाउट है कि फॉल करने के लिए आपको रेड कैंडल से ही रिजेक्शन चाहिए, नहीं, रिजेक्शन ग्रीन कैंडल से भी आ सकती है। रिजेक्शन मिल रही है यानी सुपर ट्रेंड अपना काम कर रहा है, आप यहां से ट्रेड बना सकते हैं। और बहुत ही गजब का फॉल आया है यहाँ पे, और इसका एसएल भी अभी समझाऊंगा, लेकिन पहली चीज देखो, एंट्री होप क्लियर है, कैंडल टेस्ट करे सुपर ट्रेंड को और वहां रिजेक्शन ले ले तो वहां से आप एंट्री बना सकते हैं। लेकिन कैंडल टेस्ट करनी चाहिए, ये नहीं कि कैंडल यहाँ आई और एंट्री कर ली, नहीं, रिजेक्शन चाहिए तब आपको एंट्री लेनी है। एक रेजिस्टेंस की एंट्री बन गई है, कहीं सपोर्ट की बनती है तो वो भी देख लेते हैं। जैसे यहाँ सपोर्ट की एंट्री आपको दिख रही है, कैंडल ने टेस्ट किया और कैंडल आके अपसाइड क्लोज हो गई। दो सपोर्ट की कैंडल है ये, लेकिन सपोर्ट की कैंडल रेड बनने के बाद भी आप यहाँ पे एंट्री कर सकते थे और टेन परसेंट का रिटर्न तो आपको यहाँ भी मिल ही गया है। जो मैं आपको कहता हूँ मिनिमम टेन परसेंट का रिटर्न आपको मिल जाएगा। यहाँ पे ऑलमोस्ट thirty five to forty points का मूव है और इतने मूव में टेन परसेंट रिटर्न बन जाता है निफ्टी में, ठीक है। तो ये ट्रेड आप बना सकते थे। उसके थोड़ा और पीछे देख लेते हैं। ये देखो, ये कौन सी वाली एंट्री है, ब्रेकडाउन कंफर्मेशन कैंडल कौन सी है? ये कंफर्मेशन कैंडल है जो इसके लो को ब्रेक कर रही है, उसके बिलो क्लोज हो रही है। और कैंडल कौन सी है ये काउंट करो, first, second, third, fourth, fifth. तो ब्रेकडाउन और कंफर्मेशन कैंडल, इसका एसएल, इस कैंडल का हाई, तो एसएल का भी हिट नहीं हुआ। और आप देखो क्या बड़ा फॉल आया है, बड़े बड़े मूव्स आप कैच कर पाओगे, बड़े ट्रेंड्स कैच कर पाओगे। इसके अलावा और भी दिखा देता हूं आपको। बैंक निफ्टी देख लेते हैं। बैंक निफ्टी देखो, यहां पे इस कैंडल ने टेस्ट किया, रिजेक्शन फेस की, यहां से पुट्स में एंट्री और एक अच्छा डिसेंट फॉल। यहां पे ऑलमोस्ट 150 पॉइंट्स का फॉल है, लेकिन मैं आपको क्या कह रहा हूं, 10% रिटर्न मिनिमम आपको मिल ही जाएगा हर ट्रेड में। अगर आप इतने से सेटिस्फाइड हैं तो आपको हर बार इतना प्रॉफिट तो मिल जाएगा इससे। और एसएल क्या होगा वो भी आपको दिखा देता हूं, और कहां पे ये एंट्री नहीं करनी है। इसी चार्ट पे आपको तीनों चीजें दिखेंगी कि एसएल कैसे लेना है, एंट्री तो मैंने आपको बताई दी है, और कहां पे एंट्री नहीं करनी थी वो भी दिखा देता हूं। ये देखो, ये रेड कैंडल ने टेस्ट किया और लेवल के अबव क्लोज हुई, लेवल को होल्ड किया, साइन चेंज नहीं किया, तो यहां से आप कॉल्स में एंट्री कर सकते थे। एसएल क्या है इसका? एसएल बहुत ही सिंपल है, जैसे ही ये साइन चेंज हो जाएगा, यहां पे आपने एंट्री की है, बाय साइन है, जैसे ही कोई इस सपोर्ट के बिलो कैंडल क्लोज होगी तो ये बाय से सेल साइन हो जाएगा। तो हमने अप ट्रेंड के लिए कॉल में एंट्री की थी, तो जैसे ही साइन चेंज हुआ, यानी मार्केट ने बता दिया डाउन ट्रेंड है, आपको एसएल लेके एग्जिट हो जाना है। और एसएल देखो कितना छोटा है, यहां तो सिर्फ 2 पॉइंट्स का एसएल है। ऐसी रेयर स्ट्रैटेजीज होंगी जिनमें इतना छोटा एसएल हो सकता है। और कहां पे, इसी चार्ट पे मैंने आपको कहा कहां पे एंट्री नहीं बनानी थी। देखो यहां से पुट्स में एंट्री बनी, फॉल आया, अब मार्केट दोबारा सुपर ट्रेंड के पास कब गई, यहां पे। लेकिन इससे पहले आप कहीं भी देखो, क्या कोई भी कैंडल सुपर ट्रेंड पे आकर रिजेक्शन फेस कर रही है? इस कैंडल ने तो डायरेक्ट अपसाइड ब्रेक कर दिया, इस कैंडल ने रिजेक्शन फेस नहीं की है सुपर ट्रेंड पे। तो डायरेक्टली ऐसा नहीं करना है कि सुपर ट्रेंड के पास कैंडल आई और आपने एंट्री बना ली, नहीं, कैंडल क्लोज का वेट करना है। कैंडल क्लोज हो, रिजेक्शन फेस करे तो आपको इमीडिएट एंट्री बनानी है। यहां पे कंफर्मेशन कैंडल नहीं चाहिए, सिर्फ एक कैंडल रिजेक्शन फेस करे आप एंट्री बना सकते हैं। और इंट्राडे के लिए हम यूज करते हैं 5 मिनट टाइम फ्रेम। ये जो स्ट्रैटेजी आपको इंट्राडे के लिए यूज करनी है वो यूज होगी 5 मिनट टाइम फ्रेम में। होप सारे डाउट्स क्लियर है, कैसे वर्क करती है। बहुत आप खुद जाके बैक टेस्ट करो, आपको बहुत गजब के रिजल्ट्स मिलेंगे। अब यहां पे देखो, क्या हमें यहां पे एंट्री करनी चाहिए थी? ये देखो ब्रेकडाउन और कंफर्मेशन नहीं है एंट्री, क्योंकि यहां दोनों कैंडल्स का अगर साइज देखोगे ना ऑलमोस्ट 150 पॉइंट्स का है।
तो जब हमने आपको क्या कहा है, हंड्रेड पॉइंट्स का एसएल होगा तो हम ट्रेड बना लेंगे, लेकिन यहाँ एसएल है वन फिफ्टी पॉइंट्स का है, तो यहाँ पे हमारी एंट्री नहीं बनेगी, यहाँ पे आपको ट्रेड नहीं बनाना था। अब हमें दोनों एंट्रीज क्लियर है, कहाँ पे एंट्री नहीं करनी है ये भी क्लियर है, एसएल क्या है वो भी क्लियर है, लेकिन हमने डिस्कस किया ये फाइव मिनट टाइम फ्रेम में। इंट्राडे के लिए आपको फाइव मिनट टाइम फ्रेम में यूज़ करना है। एंड इसके कॉम्बिनेशन में बहुत सारे लोग बताते हैं कि आप एक दो इंडिकेटर और लगा लो, वो आपको कंफर्मेशन देंगे। देखो, आप एक्स्ट्रा चीज़ें चार्ट पे डालोगे ना, वो आपको कंफ्यूजन ही देगी। हो सकता है एक चीज़ बाय बता रही हो और दूसरी चीज़ ना बता रही हो, फिर कंफर्मेशन के चक्कर में, और यहाँ सिर्फ आपको सुपर ट्रेंड समझना है। हाँ, दो दो चीज़ों को समझने का तरीका देखना पड़ेगा, वो चीज़ कैसे वर्क करती है, R S I, M A C D, stochastic, उसका क्या वर्क करने का तरीका। दो चीज़ों को मिक्स करोगे तो डाउट ही क्रिएट होगा। सिर्फ इसको प्लेन आपको यूज़ करना है, किसी के साथ कॉम्बिनेशन में यूज़ नहीं करना है, अकेला ही काफ़ी है। जो हमने आपको सेटअप के तरीके बताए ना, अगर आप उस वे में यूज़ करोगे और कोई भी टू मंथ्स इसे यूज़ करो और रिजल्ट्स देखो, आपको गजब के रिजल्ट्स मिलेंगे। बहुत लंबे टाइम के लिए टेस्ट करने के लिए नहीं कह रहा हूँ, सिर्फ दो मंथ्स जो हमने रूल्स बताए हैं उन रूल्स के साथ आप इस स्ट्रैटेजी को टेस्ट करो, आपको गजब के रिजल्ट्स मिलेंगे। इसके अलावा अभी हम डिस्कस कर रहे हैं फाइव मिनट टाइम फ्रेम में, लेकिन ये सिर्फ फाइव मिनट टाइम फ्रेम में वर्क नहीं करता है, ये हर टाइम फ्रेम में वर्क करता है। अगर हम फिफ्टीन मिनट्स में देखें, जितना बड़ा आपको ट्रेंड कैच करना है उतने बड़े टाइम फ्रेम में आपको इसे यूज़ करना है। ये देखो फिफ्टीन मिनट्स में भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस अपना काम कर रहा है। और जो पोजिशनल ट्रेड्स बनाना चाहते हैं, स्टॉक्स में भी जो एंट्री करना चाहते हैं, स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं, वो इसे वन डे और वन वीक टाइम फ्रेम में यूज़ करो। और सपोर्ट वाली एंट्री स्पेशली उसका वेट करो, अगर वहाँ एंट्री मिले वहाँ से एंट्री बनाओ, वहाँ से मैक्सिमम टाइम आपको रिवर्सल्स देखने को मिलेंगे, क्योंकि वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट होता है। अगर आपको याद हो रिसेंटली निफ्टी जहाँ पे स्ट्रगल कर रही थी टॉप बना के, और बैंक निफ्टी भी जहाँ पे स्ट्रगल कर रही थी, क्या रीज़न था? वन वीक टाइम फ्रेम में दोनों में ही सुपर ट्रेंड की रेजिस्टेंस थी। मैंने आपको बार बार ये पहले भी दिखाया है, मार्क करके देखो, बड़े टाइम फ्रेम में पोजिशनल ट्रेड्स में ये बहुत ज़्यादा वर्क करता है। इसीलिए बैंक निफ्टी में कोई बड़ी रैली नहीं आ पा रही थी, क्योंकि उसी के आसपास फोर्टी फोर वन सिक्सटी के आसपास ही वहाँ पे एक सुपर ट्रेंड की रेजिस्टेंस थी, उसी को मार्केट ब्रेक नहीं कर पा रही थी, इसलिए बार बार वहाँ से फॉल आ रहा था। और ट्रेड लेने से पहले अगर आप कंफर्मेशन ही चाहते हो ना, तो आप एक कंफर्मेशन यहाँ कैसे ले सकते हो कि जब आपको किसी भी डायरेक्शन में ट्रेड लेना है, for example five minute time frame के अकॉर्डिंग आपको ट्रेड लेना है, तो 15 मिनट में भी जाके देखो क्या सेम ट्रेंड है उस टाइम। अगर वो सेम डायरेक्शन में ट्रेंड है तो आप ट्रेड बना लो, बाहर के किसी इंडिकेटर की ज़रूरत नहीं है कंफर्मेशन के लिए। सिर्फ आप बड़े टाइम फ्रेम में देखो क्या बड़े टाइम फ्रेम में भी सेम वही ट्रेंड है जिस ट्रेंड के लिए आप अभी ट्रेड बना रहे हो। हो सकता है फाइव मिनट में वो आपको बोल रहा है बाय करो, लेकिन फिफ्टीन मिनट्स में अगर डाउन ट्रेंड है या उसने सेल बताया हुआ है, वो सेल साइन चेंज नहीं हुआ है, तो उसके फेल होने के चांसेस ज़्यादा है फाइव मिनट में। तो अगर आपको फाइव मिनट में कंफर्मेशन चाहिए ट्रेड की तो सिंपली फिफ्टीन मिनट में जाके देख लो क्या सेम ट्रेंड है। अगर सेम ट्रेंड है तो वो 85% टाइम आपका ट्रेड वर्क करेगा। तो ये थी सिंपल स्ट्रैटेजी। तो होप स्ट्रैटेजी में आपके सारे डाउट्स क्लियर है। अब मैं मेन क्वेरी पे आ जाता हूं कि अलग-अलग ब्रोकर्स पे ये अलग-अलग टाइप से दिखता है। ज़ेरोधा में अभी ये डिफ़ॉल्ट सेटिंग के साथ ही मैंने मार्क किया हुआ है, मैं दिखा देता हूँ एक बार सेटिंग्स भी। सुपर ट्रेंड यहाँ पे सेटिंग देखो सेवन थ्री है। ज़ेरोधा में डिफ़ॉल्ट इसी सेटिंग के साथ आप इसे यूज़ कर सकते हैं। एक और ब्रोकर जो मैं आपको रेगुलरली बोलता हूँ यूज़ करने के लिए, धन ब्रोकर, उसमें सेटिंग में कुछ आपको चेंज करना पड़ेगा। अगर आपको सेम वैसा ही आउटपुट चाहिए जो मैं आपको डेली बताता हूँ, डेली आपके साथ शेयर करता हूँ, तो उसके लिए आपको धन ब्रोकर के सुपर ट्रेंड में कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे। देखो यहाँ भी सेम तरीका है, इंडिकेटर पे आप गए, सुपर ट्रेंड आपने टाइप किया और सुपर ट्रेंड आपने मार्क कर लिया, यहाँ पे ऑलरेडी मार्क है और यहाँ सेटिंग में चेंजेस है। देखो मैं आपको दिखाता हूँ सेटिंग क्या है। यहाँ धन ब्रोकर में जो आपको लेंथ यूज करनी है वो तो सेवन ही है, लेकिन जो फैक्टर यूज करना है ना, ज़ेरोधा में थ्री था, लेकिन आपको धन ब्रोकर में टू पॉइंट एट सिक्स use करना है बेस्ट रिजल्ट्स पाने के लिए। होप आज आपकी ये क्वेरी भी आंसर हो गई है कि भाई क्या इसकी परफेक्ट सेटिंग है। तो मेरे अकॉर्डिंग, जो मैंने सालों से टेस्ट किया है, मेरे अकॉर्डिंग ये बेस्ट सेटिंग है। ज़ेरोधा में सेवन थ्री ही वर्क करता है, लेकिन ट्रेडिंग व्यू में और यहाँ पे स्पेशली धन ब्रोकर में ये वर्क करता है सेवन लेंथ और फैक्टर होना चाहिए आपका टू पॉइंट एट सिक्स। अगर आप ये सेटिंग रखेंगे तो आपको एग्जैक्टली सेम आउटपुट दिखेगा जो मैं आपके साथ डेली शेयर करता हूं, सेम वही लेवल्स दिखेंगे आपको। यहाँ पे देखो बैंक निफ्टी में वर्क करता हुआ दिख रहा है आपको, रेजिस्टेंस से फॉल भी आया है और सपोर्ट से बाउंस भी आया है। ब्रेकडाउन मिला जरूर, लेकिन कोई कंफर्मेशन कैंडल नहीं थी, इसलिए यहाँ पे ट्रेड नहीं था।
सिंपल क्लियर सेटअप मैंने क्लियरली डिफाइन कर दिया है, कब कहाँ पे कैसे यूज़ करना है। आपको सेटिंग्स में डाउट था वो भी मैंने क्लियर कर दिया है। इसके बाद भी अगर आपको इस इंडिकेटर में पहली चीज़ वर्क करता है, बिल्कुल करता है, सिर्फ ट्रस्ट करना है आपको। ट्रस्ट करोगे, रूल्स के साथ यूज़ करोगे तो गजब के रिजल्ट्स मिलेंगे। रूल्स मैंने सारे डिफाइन कर दिए हैं। टारगेट्स टेन परसेंट मिनिमम, बड़ा टारगेट ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के थ्रू कैच करो। एसएल ऑलरेडी डिफाइंड है, एंट्री डिफाइंड है। यही तीन चीज़ें तो रिक्वायर्ड है किसी ट्रेड में, एंट्री, टारगेट और एसएल। इसके अलावा क्या कुछ चाहिए? नहीं चाहिए। और वो सब कुछ मैंने डिफाइन कर दिया है, कहाँ पे एंट्री नहीं करनी है वो भी बता दिया है। तो होप आपने सारी चीज़ों को नोट डाउन कर लिया है और यूज़ करो और आपको गजब के गारंटीड रिजल्ट्स मिलेंगे स्ट्रैटेजी से। एंड इससे बेटर कोई स्ट्रैटेजी नहीं है जो वर्क करती हो मार्केट में। सालों से मैंने टेस्ट किए, मेरे लिए वर्क करती है। बहुत सारी स्ट्रैटेजीज मैंने टेस्ट की है, लेकिन उन सारी स्ट्रैटेजीज में मेरी फेवरेट और बेस्ट मार्केट में जो वर्क करती है वो यही है, इसीलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो ज़रूर इसे यूज़ करें। कोई भी डाउट है अभी भी आपका कमेंट सेक्शन में आप कर सकते हैं। होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, ज़रूर यूज़ करें। कमेंट्स में आप अपने सारे डाउट्स भी बता सकते हैं। इसके अलावा कैसी वीडियो लगी ये भी आप कमेंट्स में शेयर कर सकते हैं। एंड आगे ऐसी और भी वीडियोस आने वाली है तो उसके लिए भी चैनल के साथ बने रहे, सब्सक्राइब ज़रूर करके रखें चैनल को। आज की वीडियो में इतना ही। आपके साथ ये स्ट्रैटेजी शेयर करके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, तो ज़रूर यूज़ करें। एंड जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें।